हेलो गाइस कैसे हो आप आशा करता हूँ मज़े में होंगे तो यारों आज हम तेजस्वी जानवरों की फणी हर्कतें देखेंगे जिन्हें देखा आपको बहुत मज़ा आएगा तो आएए बढ़ते हैं वीडियो की ओर ये शेर अपनी जगह से उठकर अपने दोस्त के पास जाकर उसकी पीट पेसी रखके सोना चाता था लेकिन इसका साथ ही वहां से उठकरा हुआ और ये धम से नीचे गिरा लोगों को नाचते हुए आपने कहीं न कहीं देखा ही होगा लेकिन कभी किसी जानवर को देखा है अरे सच में यार ये देखो दो बकरियां पता नहीं किस खुशी में नाच रही है पर ये तो कुछ नहीं है यहां बकरियों की पुरी की पुरी टीम नाच रही है यहां सोय हुए कुट्टे के सामने एक नकली टाइगर रखा होता है और वो जैसे ही उठा तो टाइगर को देखते ही अपनी दुम दुबा कर भाग गया जैसी संगत वैसी रंगत के बारे में आपको पता ही होगा और आज उसका एक जीता जागता एक्जामपल भी देख लो इन कुट्टों के बीच एक भीड गलती से आ गई जो इनके साथ हिनी की जितनी स्पीड में भागने लगी ये चिमपैंजी तो हम इनसानों के जैसे लेंबोल गिनी में बैठ कर उसमें गाने चला के हवा में उड़ रहे हैं जरा यहां देखो एक लड़की इस बंदर को खाने के लिए कुछ देती है इसने वो थोड़ा सा खाया लेकिन पसंद ना आया फिर इसने वो लड़की के मुह पे मारने की कोशिश की पर लड़की बच गई अब यहां भी देख लो इस भेड के पिछवारे में हो रही थी खुजली तो इसने एक पथर के ऊपर अपना पिछवारा घसीड कर खुजली दूर की इस कुटे के पीने के लिए कटोरे में दूद रखा जाता है और उसी के बिलकुल बगल में ही एक बड़ा सा शीशा भी और ये जब जब उसे पीने के लिए जाता तब तब शीशे में अपने आपको देख कोई दूसरा कुटा समझ कर पागलों की तरह भूकता है और शीशे के पीछे देखता है वो कुटा है कहाँ इंटेलिजेंस के मामले में ये मुर्गा सबसे आगे है क्यूंकि जब ये बच्चा इसे गले मिले को कहता है तो ये जटपड इसके गले लग जाता है एक धम इनोंने वक्त बदल दिया जिस बहुत बदल दिया ये बढ़िया था गूरू एक फाट रख इस रोड से जारा होता है और ये कुटा उसी के जैसी अवाज अपने मुह से निकालने का परयास करता है और ये लग भग निकाल भी लेता है साब बाद